अलो दोस्तों स्वागत आप सब्सक्राइब रोजगार मली चैनल पर दोस्तों आज हम आपके लिए बंगाल विवाजन तता इस्थाई बंदोवस्त संब्धित कुछ महत्पुल क्योशन लेकर आए जो बार-बार एक्जामें पूछ लेते हैं तो चलिए दोस्तों स्टार्ट में लाड कानबाली से इस्थाई बंदोवस्त प्रलाली लागू की थी लाड बेले जली ने भारते राजजियों को अंग्रेज जी राजनितिक परीदी में लाने के लिए सायक संधी प्रलाली का प्रियोग किया था लाड डलो जी ने अंग्रेज सामराज्य का विश्तार कर और ने हैतु हडप नीति का प्रियोग किया था तो दोस्तो सबसे बाद में जो है लाड़ करजन द्वारा बर्स 1905 में बंगाल विभाजन किया गया था तो चलिए दोस्तो आपका सही उत्तर हो जाएगा option B बंगाल विभाजन चलिए अगला question देखते है क्योशन नमबर दो बंग बंग बिरोधी आंदोलन का प्रारम किस तिथी से हुआ था 20 जुलाई 1905, 7 अगस्त 1905, 16 अक्टूबर 1905, 7 नमबर 1905 आपका सही उत्तर हो जाएगा option B, 7 अगस्त 1905 चलिए दोस्तो इसको देख लेते हैं ब्रिटिस सरकार ने 20 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन के निडले की गोसला की 7 अगस्त 1905 को कलकत्ता के टाउन हाल में एक एतिहासिक बैठक में स्वेदिशी आंदोलन की विधिवत गोसला कर दी गई इसमें एतिहासिक भहिसकार प्रस्ताव पारित हुआ इसी के बाद से बंगाल में विभिन छेत्रों में बंग-भंग ब्रोधी आंदोलन ओपचारी ग्रोप से एक जूट होकर प्रारम हो गया तो बंग-भंग ब्रोधी आंदोलन जो है 7 अगस्त 1905 से स्टार्ट हो गया था 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल विवाजन प्रभावी हो गया था तो इसको याद रखेंगे चलिए अगला क्योशन देखते हैं क्योशन नमबर 3 भारतिय स्टांतरता संगराम के संदर्म में 16 अक्टूबर 1905 को निमली लिखित कारलों में से किसके लिए प्रसित है कुलकत्ता के टाउनाहल में स्वेदेशी आंदोलन की उपचारिक गोंसला की गई थी ये दोस्तो 7 अगस्त 1905 को की गई थी तो ये गलत हो जाएगा स्वेदेशी आंदोलन प्रारम किया था तो ये भी गलत हो जाएगा तो ये भी गलत हो जाएगा दोस्तो आपका सही उत्तर हो जाएगा उप्शन B बंगाल विवाजन जो हुआ था 16 अक्टूबर 1905 को हुआ था चली अगला क्वेशन देखते हैं क्वेशन नमबर 4 श्रू बंग-भंग के बाद कौन सा अंदोलन इस्टार्ट हुआ था या शुरू हुआ था चली अगला क्वेशन देखते हैं क्वेशन नमर 5 बंगाल विवाजन की गोस्तला की गई थी 19 जुलाई 1905 को 7 अगस्त 1905 को 15 अगस्त 1905 को 16 October 1905 को यह इन में से कोई नहीं दोस्तो बंगाल विवाजन 16 October 1905 को हुआ था लेकिन इसमें बंगाल विवाजन नहीं पूछा बंगाल विवाजन की घोशला पूछी है दोस्तो बंगाल विवाजन की घोशला 19 या 20 जुलाई 19 या 20 जुलाई को हुई थी तो आप option में 19 जुलाई दिया है तो इसका अंसर हो जाएगा 19 जुलाई 1905 को आपका सही उत्तर हो जाएगा option A चलिए दोस्तों इसको देख लेते हैं बंगाल विवाजन का निडले की गोशड़ा ब्रिटिस सरकार द्वारा 20 जुलाई 1905 को क्या गया था परंतुक कुछ पिर्मुक लेखा को द्वारा इसकी तीथी 19 जुलाई 1905 को भी मानी जाती है इसके आधार पर बिहार लोग से वायोग दोस्तों बिहार लोग से वायोग में जो है लाड करजन, लाड लिटन, लाड मिंटो तो आपका सही उत्तर हो जाएगा option B, लाड करजन दोस्तों लाड करजन के समय में बंगाल विभाजन होग था बंगाल विभाजन लाड करजन के कालम है 1905 में क्या गया था इसके निडले की गोशड़ा जो होई थी लाड रखेंगे बंगाल विभाजन के गोशड़ा 20 जुलाई को की गई थी 16 अक्टबर को यह लागू हुआ था या बंगाल विभाजन हुआ था और इसको जो है दिल्ली दरवार में 1911 में जो है निरस्त कर दिया गया है तो चलिए अगला क्योशन देखते हैं क्योशन नमबर साथ बंगाल विभाजन के समय बंगाल का लेफटिनेट गवर्नर कौन था तो लाड करजन, कैनिंग, मेंटो या मेव तो दोस्तों ओप्शनों में सभी जो है गवर्नर जनल दिया है तो यहां लेफटिनेट गवर्नर जो है गलत लिखा है इसको लिख लेगे गवर्नर जनल, मंगाल विभाजन के जनल में बंगाल का लाड करजन कोन था तो लाड करजन ओप्शन में नहीं है दोस्तों यह क्योशन भी कलत है इसको थोड़ा सुदार लेंगे गवर्नर जनल की जगे लिख लेंगे दोस्तों इसकोशन को भी थोड़ा सुदार लेंगे गवर्नर जनल की इस्थान पर लिखते हैं लेफटनेट गवर्नर दोस्तों ओप्शन है सर एंट्रेज फ्रेजर, एचेचे रिजेले, बॉंडरिंग या एटी, अरुन्टेल आपका सही उत्तर हो जाएगा, उप्शन ए, सर एंट्रेज फ्रेजर, सर एंट्रेज, हैट्रेज, लीद, फ्रेजर, भारतिय सिविल सेवा के अधिकारी थे, उन्होंने बर्स 1903-1908 तक बंगाल के लेफटनेट गवर्नर के रूम में अपनी सेवा दी थी, बंगाल महत्पूर्ण भूमी का निवाई थी और ये लेफटनेट गवर्नल थे, तो इसको याद रखेंगे, चलिए अगला क्योशन देखते हैं, क्योशन नमर्नो, नेम ने लेकित में से, किसने बंगाल विभाजन 1905 के बिरोध में हुए आंदोलन का नेतरतब किया था, या किसने विभाजन 1905 के बिरोध में हुए प्रारंबिक आंदोलन का नेतरतब सुरेंदरनाद बनर जी ने किया था, इसको याद रखेंगे, चलिए अगला क्योशन देखते हैं, क्योशन नमर्बर 10, निमने लेकित में से, कौन सुईदेशी आंदोलन का अलोचक था, एवं तक था, WC बनर जी, SN बनर जी, RN टैगोर या बीजी तिलक, तो आपका सही उत्तर हो जाएगा, उप्शन C, RN टैगोर, रविंदरनाद टैगोर, स्वेदेशी आंदोलन के आलोचक थे, तता पूर्व एवं पस्चिम, सभ्यदा के मद्धेग, बहतर समन्वे संबंद के समर् तक थे, चलिए अगला क्योशन देखते हैं, क्योशन नमर 11, बंगाल में ब्रिटेन की वस्तों के बहिसकार का सुजाफ सरपर्थम किसने दिया था, अर्मिंद गोशने, क्रस्रुकुमार मित्र ने, मोतिलाल गोशने, ततीश चंदर मुखरजी ने, तो आपका सही उत्तर हो जाएगा, option B, क्रस्रुकुमार मित्र ने, बंगाल में ब्रिटेन की वस्तों के बहिसकार का सुजाफ सरपर्थम, बंगला पत्रिका, संजीवनी के संपादक, क्रस्रुकुमार मित्र ने अपनी पत्रिका के 13 जुलाई 1905 के अंक में दिया था, इसको याद रखेंगे, बंग का सही उत्तर हो जाएगा, option D, 1905 में, लाड करजन ने 20 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन की गोशला की, जिसके पहला हम सुरूप 7 अगस्त 1905 को कलकत्ता के टान हाउस में सुजदेशी आंदुरन की गोशला की गई, इसी बैटक में एतियासिक बहिसकार प्रस्ताव पारित हुआ, जिसमें ब्रिटीज वस्तो के बहिसकार को राष्टे नीती के रूप में अपनाया गया, चलिए अगला क्यों देखते है, क्यों नंबर 13, बंगाल का विभाजन मुख्यते क्या गया था, हिंदू और मुसलमानों के विभाजन है तू, परसासनिक सुविदा है, परसासनिक सुविदा बताया था, परंतु वास्तम में बंगाली राष्टवादी की ब्रद्धी को दुरुबल करने के लिए क्या गया था, तात कालिन बाइसराय लाड़ करजन के अनुसार, अंग्रेजी हकूमत का यह प्रियास कलकता को सिहासंच्योत करना तदा बंगाली प्रियावादी का बटवार करना था, एक ऐसे केंदर को समाप्त करना था, जहां से बंगाल एवं पूरे देश में कांग्रेस पार्टी का संचालन होता था, और साजी से रची जाती थी, तो इसको याद रखेंगे, चलिए अगले कुर्शन देखते हैं, क्रिस्ट नमबर 14 बंगमंगाल विवाजन के बिरूत राष्ट वादियों ने निमलिखित कार्यकरम परारम किये, बाइकोट करना शुरू कर दिया, स्वेदेशी आंदोलन श्टार्ट किये, और एह सहयोग आंदोलन, एह सहयोग से कोई संबंध नहीं है, राष्टे सिक्सा शुरू किये, तो दोस्तों अगला क्योशन देखते हैं, क्योशन नंबर 15, स्वेदेशी एवं बहिसकार पहली बार किस घटना के दुरान संगर्स की विधी के रूप में अपनाया गया था, बंगाल विवाजन के ब्रूद आंदोलन, होम रूल आंदोलन, एह सहयोग आंदोलन, ये साइमन कम आपको वीडियो अच्छा लगाओ, आगे भी सित्रा की वीडियो ब्राप करने के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब करें और बैल आइकन को दबा दें